क्लास में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहता हूं जिसका आप नबी ने नाम सुना होगा, अनअकैडमी। अनअकैडमी एप्लीकेशन पर RAS प्रारंभिक तथा मुख्य परीक्षा 2022 की संपूर्ण तैयारी करवाई जा रही है बेहतरीन रणनीति के साथ। 25 August से आपका न्यू बैच स्टार्ट है। इसमें आपको RAS परी और जो मेन परीक्षा है दोनों की बेहतरीन ढंग से तैयारी करवाई जाएगी। आपको संपूर्ण यहाँ पर सिलेबस मिलेगा जिसके अंदर आपको लाइव क्लासेज, रिकॉर्डेड वीडियो, इसके अलावा मॉक टेस्ट, टेस्ट सीरीज वगैरह संपूर्ण सामग्री आपको मिलेगी। और ऑलरेडी यहाँ पर जो सिलेक्टेड टीम है जिसके द्वारा बेहतरीन आपको तैयारी RAS की करवाई जाएगी। कोई भी मेरा साथी जो RAS की तैयारी करना चाहता है वो अनअकैडमी एप्लीकेशन को डाउनलोड करें। संपूर्ण जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। यदि आप हमारा कोड RAJPAL 10 यूज करते हो तो इसके अंदर आपको 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो देर किस बात की, अनअकैडमी एप्लीकेशन का लिंक और संपूर्ण जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। अभी विशेष तौर से ऑफर चल रहा है, वहां से आप लाभ उठा सकते हैं। सभी साथी लाइव जुड़ जाएं। राजस्थान GK की अपनी क्लास स्टार्ट होने वाली है। यदि कोई साथी RAJASTHAN POLICE Constable या SI सब इंस्पेक्टर की तैयारी कर रहा है तो उनके लिए महिला बाल अपराध की हमारी बुक आ चुकी है। कोई विद्यार्थी यदि लेना चाहता है ये ई बुक आपके मोबाइल में डायरेक्ट डाउनलोड हो जाएगी। तो ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप संपर्क कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने, अरावली पर्वत सरणी का विकास किस काल में होना माना जाता है? हम बात कर रहे थे राजस्थान ज्योग्राफी की। यहाँ पर अरावली जो अपनी पर्वतमाला है इसका विकास किस काल में हुआ था ये पूछा गया है। आंसर आ रहा है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं। मीसोजोइक, प्री कैम्ब्रियन, सिनोजोइक या इनमें से कोई नहीं। तो यदि इसका आपने आंसर बी चुना है प्री कैम्ब्रियन, तो आप सभी विद्यार्थियों का राइट आंसर है। इसी काल में अरावली पर्वतमाला का विकास माना जाता है। ये क्वेश्चन एक बार में भाई कई बार रिपीट हुआ है। अगला प्रश्न देखें। अगला क्वेश्चन पूछा गया है कि राजस्थान में गुजरात सीमा से खेतड़ी तक अरावली पर्वतमाला की लंबाई है। कहने का मतलब राजस्थान में जहां से स्टार्ट होती है यानी गुजरात सीमा से लेकर खेतड़ी झुंझुनू तक राज जो अरावली पर्वतमाला इसकी कुल लंबाई राजस्थान में कितनी है? 500 किलोमीटर, 600 किलोमीटर, 550 या 692 किलोमीटर। यदि आपने इसका आंसर बिल्कुल कमेंट बॉक्स में चुने, सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, क्लास को लाइक जरूर कर दें। जो भी विद्यार्थी इसका आंसर सी बता रहे हैं 550 किलोमीटर, सभी का राइट है। अरावली पर्वतमाला की राजस्थान में लंबाई कितनी है? 550 किलोमीटर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आ चुका है, जिस दिशा में अरावली सरणी की चौड़ाई बढ़ती है वह है। किस दिशा में अरावली सरणी पर्वतमाला की चौड़ाई बढ़ती जाती है? उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम, पूर्व से पश्चिम, दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व या पश्चिम से पूर्व। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा साथियों? बिल्कुल सभी विद्यार्थी यहाँ पर राइट आंसर दे रहे हैं। जो विद्यार्थी ए बता रहे हैं सभी का करेक्ट है। उत्तर पूर्व से लेकर दक्षिण पश्चिम में, दक्षिण में इसकी लंबाई क्या मिलेगी आपको? बढ़ती हुई मिलेगी। बिल्कुल राइट है। इस प्रकार से है, ऊपर से संकरी और नीचे से आप दक्षिण में देखोगे तो इस पर आपको चौड़ाई मिलेगी अधिक इसकी।
नेक्स्ट अगला दे अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह राजस्थान की पर्वत चोटियों का उनकी ऊंचाई के अनुसार सही अवरोही क्रम है? चोटियों का यहाँ पर आपको अवरोही क्रम पूछा गया है। कल की क्लास जिस विद्यार्थी ने देखी है उसका हंड्रेड परसेंट परसेंट राइट होना चाहिए। जरगा, देलवाड़ा, तारागढ़ या सज्जनगढ़। शेर, जरगा, सज्जनगढ़ या तारागढ़। जरगा, शेर, सज्जनगढ़ या तारागढ़, तीनों ऑप्शन आपके सामने है। इनमें से एक आंसर को चुने। यदि आपने आंसर बी चुना है तो बिल्कुल सही है। सबसे पहले जो आपकी ऊंची चोटी है बिल्कुल गुरु शिखर है, उसके बाद में आपकी शेर आती है, फिर जरगा है, सज्जनगढ़ है, तारागढ़ है। यदि ऑप्शन के अनुसार देखें तो आपका बी आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा, बी आपका राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, राजस्थान के किस जिले में जरगा पर्वत है? सिरोही, उदयपुर, अलवर या जयपुर? जरगा पर्वत कहाँ पर है? बिल्कुल राइट आंसर बताएं देखें कमेंट बॉक्स में। यदि आपने आंसर बी चुना है जिस भी स्टूडेंट ने उदयपुर, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर होगा, उदयपुर आपका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आ चुका है, अरावली सरणी की दूसरे नंबर की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? दूसरे नंबर की पूछी गई है, गुरु शिखर, अचलगढ़। यहाँ पर जो गुरु शिखर है वो राजस्थान की जो अरावली है सरणी, इसकी सबसे ऊंची चोटी है, ध्यान रखना, 1722 मीटर। इसके अलावा आपसे पूछी गई है दूसरे नंबर की, तो दूसरा है अचलगढ़, कुंभलगढ़ या शेर। तो इसका राइट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा, शेर। कौन सी है? शेर। यहाँ पर आपका डी राइट आंसर माना जाएगा, पंद्रह सौ संतानवे मीटर हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न, राजस्थान में गुरु शिखर चोटी की ऊंचाई कितनी है? 1724 मीटर, 1722, 1750 या 1780। गुरु शिखर सबसे ऊंची चोटी है इस श्रेणी की, इसकी ऊंचाई पूछी गई है। जो स्टूडेंट्स भी बता रहे हैं 1722 मीटर, उन सभी का राइट हो जाएगा। हमने पहले राजस्थान का लगभग इतिहास कंप्लीट कर लिया है टेस्ट सीरीज के माध्यम से, और अब हम राजस्थान की ज्योग्राफी कंप्लीट करने जा रहे हैं, भूगोल। ये अपना दूसरा तीसरा पार्ट चल रहा है। सभी विद्यार्थी रेगुलर जुड़े, शाम को नौ बजे क्लास होती है उसमें, ताकि आपका राजस्थान जीके यहाँ से कंप्लीट हो जाए। इसके अलावा महिला बाल अपराध की हमने ई बुक भी लॉन्च कर दी है और पूरा सिलेबस भी इस चैनल पर करवा दिया गया है कंप्यूटर और महिला बाल अपराध का। तो राजस्थान पुलिस वाले विद्यार्थी जरूर देखें। नेक्स्ट अगला अगला प्रश्न पूछा गया है, गोगुंदा व कुंभलगढ़ के मध्य स्थित पठार का नाम है। गोगुंदा और कुंभलगढ़ के मध्य में कौन सा पठार स्थित है, आपसे यहाँ पर पूछा गया। ए है लसाड़िया, बे उपरमाल, बोराट या मेवाड़। तो आपका राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, बोराट का पठार है। कौन सा है? बोराट का पठार। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें, उदयनाथ पर्वत राजस्थान के किस जिले में स्थित है? जयपुर, अजमेर, सीकर या अलवर। उदयनाथ पर्वत किस जिले में है? यदि आपने इसका आंसर डी दिया है अलवर, तो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट अगला है, राजस्थान में मिट्टी अपरदन का सर्वाधिक क्षेत्र पाया जाता है। सर्वाधिक मिट्टी अपरदन वाला क्षेत्र कौन सा है? सिरोही, डूंगरपुर, बीकानेर या हाड़ौती का पठार। यदि आपने इसका आंसर डी चुना है हाड़ौती का पठार, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट अगला देखें, लाल दोमट मिट्टी पाया जाने वाला जिला है, यानी लाल दोमट मिट्टी किस जिले में पाई जाती है? डूंगरपुर, बीकानेर, सिरोही या कोटा। करेक्ट आंसर बताएं कमेंट बॉक्स में। जो विद्यार्थी ए बता रहे हैं डूंगरपुर, उनका राइट आंसर माना जाएगा। बिल्कुल सभी का राइट है। सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, क्लास को लाइक और शेयर जरूर करें। अगला प्रश्न, राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहते हैं? श्री गंगानगर, भरतपुर, चित्तौड़गढ़ या धौलपुर। राजस्थान का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? यदि आपने आंसर बी चुना है भरतपुर, तो आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला देखें, राजस्थान की औद्योगिक नगरी राजस्थान का कानपुर वर्तमान नालंदा किस शहर को कहा जाता है? राजस्थान की औद्योगिकों की उद्योगों की नगरी, औद्योगिक नगरी राजस्थान का कानपुर यदि आपको पूछें या वर्तमान नालंदा किस शहर को कहते हैं? अजमेर, कोटा, जोधपुर या झुंझुनू। यदि आपने आंसर बी चुना है कोटा, तो आपका राइट आंसर होगा। औद्योगिक नगरी कोटा है, राजस्थान का कानपुर भी कोटा और वर्तमान नालंदा की संख्या दी गई है, इसका राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न देख, राजस्थान का हृदय किस शहर को कहते हैं? इसकी यदि पीडीएफ फाइल चाहिए तो हमारा Telegram group study exam academy join कर लें, वहां पर आपको मिल जाएगी। राजस्थान का हृदय नागौर, जोधपुर, चित्तौड़गढ़ या अजमेर। राजस्थान का मध्यवर्ती जिला तो आपका कौन सा हो जाएगा? नागौर हो जाएगा। लेकिन राजस्थान का हृदय कहते हैं अजमेर को। जो विद्यार्थी डी बता रहे हैं उन सभी का राइट है, बिल्कुल बेसिक प्रश्न है। अगला देखें, अगला प्रश्न देखें, पूर्व का पेरिस रतन नगरी किस शहर को कहा जाता है? पूर्व का पेरिस या रतन नगरी किस शहर को कहा जाता है? झालावाड़, जयपुर, धौलपुर या कोटा। आंसर बताएं मेरे साथियों नीचे कमेंट बॉक्स में। यदि आपने राइट आंसर भी चुना है जयपुर, तो आप सभी का यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बी इज आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आंसर डी दे रखा है तो थोड़ा ठीक कर लेना। अगला प्रश्न देख, सूर्य नगरी व थार मरुस्थल का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? सूर्य नगरी किसे कहा जाता है या थार का मरुस्थल का प्रवेश द्वार? जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर या बीकानेर। करेक्ट आंसर भी हो जाएगा जोधपुर को कहा जाता है मरुस्थल का प्रवेश द्वार या सूर्य नगरी। बिल्कुल।
इसके अलावा राजस्थान का गौरव किसे कहा जाता है? राजस्थान का गौरव चित्तौड़गढ़ को कहा जाता है, राजस्थान का गौरव। और वस्त्र नगरी किसे कहा जाता है? वस्त्र नगरी भीलवाड़ा को कहा जाता है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देख, राजस्थान का मिनी खजुराहो किसे कहा जाता है? राजस्थान का मिनी खजुराहो किराडू, भैंसरोडगढ़, भिंड देवरा या तारागढ़? बिल्कुल किराडू, किराडू को राजस्थान का खजुराहो कहा जाता है। यदि आपको राजस्थान का खजुराहो पूछे तो आपका राइट आंसर किराडू हो जाएगा। यहाँ पर मिनी खजुराहो पूछा गया है तो आपका राइट आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा, भिंड देवरा। किसे कहा जाता है? भिंड देवरा। भैंसरोडगढ़, भैंसरोडगढ़ का जो दुर्ग है इसे राजस्थान का वेल्लोर बोला जाता है। राजस्थान का वेल्लोर किसे कहा जाता है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग को कहा जाता है। बिल्कुल। तारागढ़, तारागढ़ को राजस्थान का जिब्राल्टर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? जिब्राल्टर। आगे बढ़ते हैं। सौ द्वीपों का शहर किस शहर को कहा जाता है? उदयपुर, चित्तौड़गढ़, बांसवाड़ा या डूंगरपुर? सौ द्वीपों का शहर कहा जाता है बांसवाड़ा को। किसको कहा जाता है? बांसवाड़ा आपका सी करेक्ट आंसर माना जाएगा। इसके अलावा झीलों की नगरी राजस्थान का कश्मीर, पूर्वे का वेनिस, हल्दी घाटी की थर्मोपोली, ये उदयपुर को कहा जाता है। और पहाड़ों की नगरी आपको डूंगरपुर को, डूंगरपुर को पहाड़ों की नगरी कहा जाता है। किसकी नगरी? पहाड़ों की नगरी, पहाड़ियां मिलेगी ज़्यादा। इसके अलावा यदि आपको सुवर्ण नगरी पूछे, सुवर्ण नगरी, तो ये आपको जालौर को कहा जाता है। किसको? जालौर। और सवर्ण नगरी यदि पूछे तो सवर्ण नगरी हो जाएगी जैसलमेर। सवर्ण और सुवर्ण इन दोनों में ध्यान रखना, गलती मत करना एग्जाम में। खम्भू का नगर कहा जाता है रणकपुर पाली। और वह राजस्थान का अन्नागार गंगानगर को। बिल्कुल आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया है कि स्वर्ण नगरी हवेलियों का शहर, पीले पत्थरों का शहर के नाम से प्रसिद्ध है। जोधपुर, जालोर, जैसलमेर या जयपुर? हवेलियों का शहर, पीले पत्थरों के नाम से प्रसिद्ध शहर कौन सा है? जैसलमेर है। जैसलमेर सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा यदि आपको पूछे कि ग्रेनाइट का शहर किसका? ग्रेनाइट, तो ये आपका जालोर हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? जालोर। अगला प्रश्न, अगला आपसे पूछा गया है कि राजस्थान का सिंहद्वार व पूर्वी राजस्थान का कश्मीर किसे कहा जाता है? बिल्कुल अलवर, धौलपुर, सवाई माधोपुर या झालावाड़। पूर्वी राजस्थान का कश्मीर, राजस्थान का सिंहद्वार ये कहा जाता है। बिल्कुल अलवर को कहा जाता है। जो भी विद्यार्थी ए बता रहे हैं अलवर, उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणें सबसे पहले निकलती है? सूर्य की किरणें किधर से आती है रे? पूर्व से आती है सर, पूर्व दिशा से। तो पूर्व में कौन सा जिला है? भरतपुर, झालावाड़, धौलपुर या कोटा? आंसर बताएं कमेंट बॉक्स में। बिल्कुल जो विद्यार्थी यहाँ पर सी बता रहे हैं धौलपुर, सभी का राइट है। सूर्य की सबसे पहले किरणें कहाँ पर निकलती है? धौलपुर में। नेक्स्ट अगला देखें, जिलों के युग में जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है वह है। जलोढ़ मिट्टी किन जिलों में पाई जाती है? भरतपुर, धौलपुर, बीकानेर, जोधपुर, कोटा, बूंदी, अजमेर या नागौर। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल ए हो जाएगा, भरतपुर और धौलपुर में। ए जो भी विद्यार्थी बता रहे हैं सभी का राइट। अगला प्रश्न देखें, राजस्थान की कुबड़ पट्टी कहाँ पर है? भरतपुर, अलवर, नागौर, अजमेर, कोटा, बूंदी, बांसवाड़ा या डूंगरपुर। तो कुबड़ पट्टी कहाँ पर है? कुबड़ पट्टी क्या होती है रे? बिल्कुल भी आपका राइट आंसर हो जाएगा नागौर और अजमेर के बीच में है। नागौर और अजमेर जिले के कुछ क्षेत्रों में भूगर्भीय जो जल होता है उस जल में फ्लोराइड की अत्यधिक मात्रा होने के कारण यहाँ के जो निवासी लोग हैं उनकी हड्डियों में क्या हो जाता है? टेढ़ापन हो जाता है और इनके कारण इनकी पीठ है वो झुक जाती है। इस कारण इसे कुबड़ पट्टी कहा जाता है। फ्लोराइड की मात्रा यहाँ पर क्या है? अधिक है इन दोनों जिलों के बीच के इस क्षेत्र में। नेक्स्ट अगला प्रश्न की ओर रुख करते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्न में से कौन सा संभागीय मुख्यालय नहीं है? अजमेर, भरतपुर, जोधपुर या जैसलमेर। तो अजमेर तो संभाग है, आप सभी को पता है। भरतपुर भी संभाग है, सातवां संभाग बना था। जोधपुर भी संभाग है, लेकिन आपका जैसलमेर संभाग नहीं है, तो इसका डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। जैसलमेर जिला किस संभाग में आता है? तो ये आपका इसी में आ जाएगा, जोधपुर में। बिल्कुल सात संभाग है राजस्थान में। कौन से सात? तीन तो आपके सामने है, अजमेर, भरतपुर, जोधपुर। बाकी जो बचे हुए हैं वो कौन कौन से हैं? एक तो आपका बीकानेर हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा? बीकाना। इसके अलावा जयपुर, कौन सा हो जाएगा? जयपुर। और एक आपका हो जाएगा कोटा संभाग, कौन सा? कोटा। और सातवां कौन सा है अपना पीछे बचा है वो उदयपुर संभाग हो जाएगा, कौन सा? उदयपुर। तो इस प्रकार से टोटल कितने संभाग हो गए? सात। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखें, राजस्थान के किस प्रदेश में एंटीसोल समूह की मृदा मिलती है, यानी मिट्टी मिलती है? पूर्वी क्षेत्र, पश्चिमी क्षेत्र, दक्षिण पूर्वी क्षेत्र। तो एंटीसोल मिट्टी कहाँ मिलेगी आपको? पश्चिमी क्षेत्र में मिलेगी। बी आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। जो भी विद्यार्थी बता रहे हैं सभी का राइट है। नेक्स्ट, मिट्टी में खारापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान क्या है? वृक्षारोपण, समुच्चय रेखा के अनुसार कृषि, शुष्क कृषि विधि या खेती में जिप्सम का प्रयोग। मिट्टी में खारापन और क्षारीयता की समस्या का समाधान है खेती में किसका प्रयोग करना है? जिप्सम का आपको प्रयोग करना है। डी आपका करेक्ट आंसर माना जाएगा।
नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख, अगला प्रश्न पूछा गया कि हाड़ौती पठार की मिट्टी कैसी है? जलोढ़ मिट्टी है, लाल मिट्टी, मध्य काली या भूरी? तो हाड़ौती क्षेत्र की मिट्टी है वो मध्य काली है। कैसी है? मध्य काली। सी आपका क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़, अरावली श्रृंखला के सबसे ऊंचे खंड को किस नाम से जाना जाता है? बोराट का पठार, उदयपुर, कुंभलगढ़ प्रदेश या गोगुंदा का मैदान। अरावली श्रृंखला का जो सबसे ऊंचा खंड है उसको किस नाम से जाना जाता है? बोराट का पठार। क्या नाम है? बोराट का पठार। ये आपका राइट आंसर माना जाएगा। नेक्स्ट अगला प्रश्न है कि जल महलों की नगरी किसे कहा जाता है? ए है आपका अलवर, बी है भरतपुर, सी बूंदी और डी है डीग। तो जल महलों की नगरी कहा जाता है डीग। किसको कहा जाता है? डीग। ये कहाँ पर है? ये भरतपुर में, ये ध्यान रखना। कौन कहाँ पर है? भरतपुर में। अगला प्रश्न देख, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भीनमाल का प्राचीन नाम क्या था? मांड, मरु प्रदेश, चंद्रावती या श्रीमाल? तो भीनमाल का प्राचीन नाम, भीनमाल कहाँ पर है? जालोर में है गुरुजी। कहाँ पर है? जालोर में। तो इसका प्राचीन नाम क्या था? बिल्कुल सभी साथी लाइव जुड़ चुके हैं, इसका राइट आंसर डी जो बता रहे हैं सभी का राइट है श्रीमाल। क्या था? श्रीमाल। आज की क्लास में टॉप ज्योग्राफी के 30% हमने कवर किए। आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए क्लास समाप्त होने के बाद जरूर बताएं कमेंट बॉक्स में। इसकी PDF file study exam academy के टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। धन्यवाद साथियों, जय हिंद।